हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, एक ब्रेकिंग न्यूज आपको देने जा रहा हूं इस वीडियो में, जिसे देखकर Arnab Goswami के फैंस और Sushant singh rajput के फैंस बहुत ही खुश होंगे। और साथ में इस वीडियो के अंत में आपको एक Arnab Goswami का वीडियो दिखाने जा रहा हूं, जहां पे Arnab Goswami Parambir Singh को पूरी तरह से एक्सपोज कर रहे हैं। दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज यह है कि Parambir Singh के खिलाफ एक बेलेबल वारंट जारी किया गया है और इस बेलेबल वारंट को जारी किया है जस्टिस कैलाश उत्तमचंद चंडीवाल की इंक्वायरी कमीशन। दोस्तों, आपको याद होगा कि Parambir Singh ने एलिगेशन लगाया था अनिल देशमुख के खिलाफ और उस एलिगेशन को, अ, इंक्वायर करने के लिए एक इंक्वायरी कमीशन महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बैठाया था, जिसको हेड कर रहे थे जस्टिस कैलाश उत्तमचंद चंडीवाल। और, अ, जस्टिस, अ, कैलाश, अ, चंडीवाल ने बहुत बार समन भेजा था, अ, Parambir Singh को इस इंक्वायरी कमीशन को फेस करने के लिए, लेकिन Parambir Singh इस समन का जवाब नहीं दे रहे थे और वो पेश नहीं हो रहे थे। तो इसके पहले एक बार पाँच हज़ार रुपये का पेनल्टी लगाया गया था, पच्चीस हज़ार रुपये का भी पेनल्टी लगाया गया था, लेकिन अब जस्टिस कैलाश चंडीवाल की इंक्वायरी कमीशन ने उन पर बेलेबल वारंट जारी कर दिया है। तो दोस्तों, Law of KARMA बिल्कुल सही है और ये काम करता है। आपको याद होगा कि Arnab Goswami जब sushant singh rajput के लिए आवाज़ उठा रहे थे तो किस तरह उनको, अ, टॉर्चर किया गया था और Parambir Singh ने, अ, किस तरह से एक बहुत ही अहम रोल निभाया था, अ, Arnab Goswami के गिरफ्तारी में भी। तो अब देखिए Law of KARMA किस तरह से काम कर रहा है, किस तरह से Law of KARMA पूरी तरह से हावी हो गया है, अ, किस तरह से अब Parambir Singh के खिलाफ किस तरह से एफआईआर फाइल हो रहे हैं। चार एफआईआर ऑलरेडी Parambir Singh के खिलाफ फाइल हो गया है, अ, और इंक्वायरी कमीशन न फेस करने के लिए उनके खिलाफ अब बेलेबल वारंट भी जारी कर दिया गया है। अब वो अगर अपीयर नहीं होंगे तो अब उनके खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट भी जारी हो सकता है और नॉन बेलेबल वारंट अगर जारी हो गया तो दोस्तों तब वो बिना, अ, बॉन्ड, अगर बॉन्ड देते भी हैं तो बॉन्ड देने पर भी उनको अरेस्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों अब देखिए, अ, आगे आगे होता है क्या, आप इस वीडियो को देखिए Arnab Goswami का, मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। और एक बात और आपको बता दूं दोस्तों, कुछ, अ, दोस्तों ने, अ, मुझे मैसेज भेजा था कि उनको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है। तो आप एक काम कर सकते हैं, एक बार मेरे चैनल को आप अनसब्सक्राइब कीजिए और फिर से सब्सक्राइब कीजिए और फिर नोटिफिकेशन का जो, अ, जो बटन है, जो आइकॉन है, वहाँ पे आप, अ, नोटिफिकेशन ऑल पे आप क्लिक कर दीजिए ताकि आपको फिर से नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाए। तो दोस्तों देखिए आप इस Arnab Goswami के वीडियो को, जहां पे Arnab Goswami पूरी तरह से एक्सपोज कर रहे हैं Parambir Singh को और, अ, किस तरह से Law of KARMA काम करता है, आप इसे भी देखिए।
अगर आप इस वक्त रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क पर आपने ज्वाइन किया है तो हमारे खुलासे के लिए आज हमारे साथ होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I want to thank all of you for joining us on this breaking news story. मैं सीधे पॉइंट पे आता हूं, I come straight to the point.
पहले दिन से हम कह रहे हैं कि Parambir Singh झूठ बोलते हैं। पहले दिन से हमने बोला है कि सारी जो फर्जी केस रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क के खिलाफ डालने की कोशिश है Parambir Singh की, यह Parambir Singh की बहुत बड़ी झूठ है। We have been telling you ladies and gentleman from day one that Parambir Singh is a complete liar. We've been telling you that he's been lying through his teeth. हमने कहा Parambir Singh को कि झूठ बोलना बंद करो, तुम्हें एक्सपोज करेंगे। We told Parambir Singh, stop lying, we will expose you. But he did not listen. उन्होंने सुना नहीं। We have been telling you that everything Parambir Singh has said is bereft of fact. हमने आप सबको कहा कि ये झूठ है, मुंबई के पुलिस कमिश्नर ने जो कुछ बोला रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क के खिलाफ सरासर झूठ है, उन पर बहुत बड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। दोस्तों, हमने आपको पहले दिन से बोला कि Parambir Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में झूठ बोला। We told you from day one that Parambir Singh lied in the press conference. हमने हर तथ्य दिखाया आपको। We showed you the FIR. हमने आपको एफआईआर दिखाया। क्या एफआईआर में रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क का नाम था? बिल्कुल नहीं। किसका नाम था? India Today. हमने आपको हंसा की रिपोर्ट दिखाई, जो रिसर्च डॉक्यूमेंट है, उसमें किसका नाम था? आज तक के चैनल इंडिया टुडे का नाम था, रिपब्लिक नेटवर्क का नहीं। We showed you the Hansa research report on the basis of which the FIR was made. Who was named there? Viewers, it was India Today, not Republic TV. But today I have brought you the ultimate proof, the final proof. सबसे बड़ा तथ्य लेकर आज मैं आपके सामने आया हूं दोस्तों। और इसके बाद कोई हक नहीं बनता झूठे Parambir Singh को कमिश्नर की गद्दी पर बैठने की। He has no right to sit in the position of Mumbai Police Commissioner. There must be a national campaign against this man's campaign of lies.
दोस्तों तो बने रहेगा मेरे चैनल से, मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.